नमस्कार साथियों, एक बार आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel Dear Guruji पर। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि B.Ed Entrance Exam 2023 की पूरी तैयारी मैंने आप सभी को करवाई थी और अब सभी ने बहुत अच्छे से पेपर दिया और अब सबके यही सवाल बन रहे हैं, सर कितने नंबर कट ऑफ जाएगा, क्या होगा, क्या एनालिसिस है। तो सब कुछ आज मैं इस वीडियो में आपको यहाँ पर कुछ शेयर करने वाला हूँ। कुछ चीज़ें ऐसी बताऊँगा जिससे आप लोग जो यहाँ पर चीज़ें जो कर सकते हैं। पहली बात तो टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ जाओ, इंस्टा पे फॉलो कर लो और ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप मैसेज करेंगे तो आपको एक ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा, जिससे आप लोग वहाँ पे जुड़ करके जो एनालिसिस है उसमें और भी पार्टिसिपेट जो है कर सकते हैं। इसके अलावा वहाँ पर मैं आपको पीडीएफ भी दे दूँगा। देखिए मैंने जो आपके पेपर में क्वेश्चन आए थे उसको हैंड रिटन में जो है यहाँ पर पूरा कंप्लीट कर लिया है तैयार। लगभग जितने जितने क्वेश्चन आपके ज़्यादा से ज़्यादा आपके यहाँ पर मिल सकते थे उत्तर और प्रश्न के साथ यहाँ पर आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा। ये पीडीएफ आपको मैं वहाँ पर शेयर कर दूंगा, वहाँ पर जाकर के आप लोग जो है डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, मैंने जितने क्वेश्चन हो सकते हैं सब कुछ यहाँ पर जो है ऐड करने का प्रयास किया है और जितने मिल रहे हैं वो मैं ऐड कर रहा हूँ और सब कुछ मैंने वीडियो भी बना दिया है। ठीक है, आप मेरे यूट्यूब पे जाओगे तो यूट्यूब पे साथियों मैंने जो है वीडियो भी बना दिया है जहाँ पर आपको ए टू जेड चीज़ें मैंने डाल दी है। ठीक है, फर्स्ट पेपर का भी और सेकंड पेपर का भी सब कुछ मैंने वहाँ पर डाल दिया है। तो आप मेरे चैनल पे जाओगे देखोगे तो आपको फ़र्स्ट शिफ्ट सेकंड शिफ्ट का मिल जाएगा। ठीक है, अब देखो अगर हम बात करते हैं कुछ पेपर के एनालिसिस की बात करते हैं तो भैया सिंपल सी बात है, यहाँ पर समझो, चीज़ों को समझने का प्रयास करो। पेपर वन की बात करते हैं। पेपर वन में आपका जो है एक तो हिंदी आया था, ठीक है, हिंदी फोकस करेंगे क्योंकि हिंदी जो है ज़्यादा लोगों ने दिया था, इंग्लिश कम लोगों ने दिया था, और आपका दूसरा आया था जी के जी एस। ठीक है, और अगर जी के जी एस हिंदी के साथ इंग्लिश की बात कर लेते हैं तो अभी तक जितना मुझे मिला है, जो हमारे यहाँ पर स्टूडेंट्स हैं, लाख डेढ़ लाख दो लाख जो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, इस बार के जो स्टूडेंट हैं उनके थ्रू जो आपका अपडेट आ रहा है, जो अभी तक रुझान आ रहा है कह सकते हैं दूसरे शब्दों में, वो यही सिंपल सा आ रहा है कि आप हिंदी में सब लोग जो है फोर्टी प्लस टच करके आए हैं। ठीक है, मतलब फोर्ट ऐसे जो एटी परसेंट स्टूडेंट जो फोर्टी प्लस जो है कर करके आ रहे हैं, यानी उनका पेपर बहुत अच्छा गया है। जीके में भी यही हाल है कि भैया दस बारह क्वेश्चन थोड़े से जो है मीडी जो है कह सकते हैं थोड़े से हार्ड लेवल कह सकते आए थे दस बारह क्वेश्चन, लेकिन तीस से लेकर के पैंतीस क्वेश्चन बहुत हार्ड लेवल नहीं थे, पढ़े पढ़ाए थे, जिन्होंने पढ़ाई की है वो आया था। ठीक है, यहाँ चालीस प्लस, यहाँ तीस से पैंतीस प्लस, ये आपका अभी तक एनालिसिस निकल के आया है। इसी प्रकार पेपर टू की बात करते हैं। पेपर टू की बात करेंगे तो पेपर टू में भी यही हाल रहा है। मैं सिर्फ पहले रीजनिंग की बात करूँगा। रीजनिंग रीजनिंग बहुत टफ नहीं आया था इस बार, सभी को पता है, बहुत इजी पेपर आया था। जो लोग पढ़ के गए थे ये मान के चलो भाई सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट जो है फोर्टी फाइव फोर्टी प्लस जो है करके आ रहे हैं। फोर्टी प्लस एक छोटा सा मैं एक के चल रहा हूँ, कुछ लोग फोर्टी एट भी करके आए हैं, कुछ लोग फिफ्टी फिफ्टी करके आए हैं, जो लोग अच्छे से पढ़ाई किए थे, तैयारी किए थे। और स्ट्रीम की बात करते हैं, स्ट्रीम में भी जो है अगर हम बात करें, चाहे आपके जो है साइंस साइड वाले हों, आर्ट साइड वाले हों, मैंने हमेशा आपको बताया है कि आप एक एवरेज मान के चलो दस से पंद्रह क्वेश्चन, ठीक है। कोई इसमें बहुत ज़्यादा करके आता है, कोई कम करते आता है, कोई गलत क्वेश्चन कर देता है, कोई तुक्का लगा देता है, उन सबको हटा करके दस से पंद्रह के एवरेज मान के चलते हैं। तो अगर एवरेज की बात करते हैं तो यहाँ से अगर फोर्टी मान ले, यहाँ से अगर हम लोग जो है 30 से 35 है तो अभी जो है 30 ही मान लीजिए, यहाँ से अगर हम लोग 40 मान लेते हैं और यहाँ से हम लोग पूरा जो है 10 मान लेते हैं, तो जो मिनिमम जो लोग करके आ ही रहे हैं, जो मिनिमम में लेके चलो, ये सब देखो मिनिमम लिया है 4 4 8 3 11 1 12 है, 120 क्वेश्चन, यानी कि 240 मिनिमम तो लोग यहाँ पर टच करके आ ही रहे हैं। ये आपकी 60% जनसंख्या जो टच करके आई है, इसमें कितना गलत कर दी है वो भी आपका क्राइटेरिया घटेगा बढ़ेगा। तो ये एक क्राइटेरिया जो है, एक एनालिसिस निकल के आ रहा है, हर बार का ही होता है। तो पेपर आप इस बार का जो है बहुत टफ नहीं आया था, इजी टू मॉडरेट आया था। तो ये मान, मान के चलो भैया जो टॉपर इस बार का होने वाला है, टॉपर जो होगा, जो नंबर एक जिसकी रैंक आएगी, वो ऑब्वियस सी बात है 320 प्लस का आएगा, ठीक है, उसका 320 प्लस होना ही होना निश्चित है, ये मान के चलिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं भैया गवर्नमेंट सीट कितने नंबर तक मिल जाएगा। तो इस बार का जो गवर्नमेंट सीट है ये मान के चलिएगा भैया, अकॉर्डिंग टू द रैंक 230 प्लस जितने लोग होंगे यहाँ पर, 230 प्लस जितने लोग होंगे उनके रैंक अच्छे माने जाएंगे, उनके रैंक जो है अच्छे आएंगे, 10,000 के आसपास आ सकते हैं, 10,000 के अंदर भी आ सकते हैं, या हो सकता है 4-5 हज़ार के अंदर आ जाएँ। तो ये मान के चलिए 230 प्लस आपका एक मैं मिनिमम जो बता रहा हूँ कि ये आपका जो है कट ऑफ रहने वाला है। अब जनरल ओबीसी इन सबको अगर अलग अलग कैटेगरी में बांटना चाहें तो जनरल मान के चलिए भैया जो जनरल वाले हैं उनके 250 के आसपास मान के चलिएगा, ठीक है, जनरल वाले। ओबीसी वाले मान के चलो भैया 240 के आसपास, 245 के आसपास। इसी तरह अगर हम बात कर-, करते हैं भैया आगे अदर कैटेगरीज की बात करते हैं तो 230, 220 मान के चलिए, ठीक है। जनरल आपका आराम से जो है गवर्नमेंट सीट इतने पे आराम से मिल जाएगा, ये मेरा मानना है। और अभी एक और भी जो है मैं अपने टेलीग्राम पर, अपने यूट्यूब पर एक छोटा सा जो है कह सकते हैं, अ, एक पोल करवाऊंगा जिसमें जो है आपके कितने एक्सपेक्टेड आपने जो है सही किए हैं, क्योंकि आप जब आंसर की से अपने आंसर्स मिलाओगे तो आपको एक और आइडिया लग जाएगा। जब यहाँ पर जो आंसर की है इससे आप लोग आंसर अपने मिलाओगे तो आपको एक आइडिया ल-, लग जाएगा कि आपने कितना सही किया है, कितना गलत किया, आपके कितने नंबर बन रहे हैं। उससे एक पोल करवाऊंगा तो पोल से आपका एक और अच्छा सा जो है एनालिसिस जो है एक आइडिया निकल के आएगा, वहाँ पर और जो चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। अब यहाँ पर आप लोग के सवाल बन रहे हैं, सबसे ज़्यादा जो है आपके सवाल यहाँ पर बन रहे हैं भैया सर जी आपका जो है पेपर का पेपर तो हो गया, अब रिजल्ट कब आएगा, ठीक है, काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, तो सब कुछ ऑलरेडी तो मैंने बता ही दिया था, ठीक है। अगर आपको ये भी नहीं पता भाई फिर से मैं आपको बताने का पूरा प्रयास करूंगा, यहाँ पर इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखते रहिएगा और एकदम ऑफिशियल अपडेट के साथ जो यहाँ पर मैं बताने का प्रयास जो करूँगा, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाते हैं, तो ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोग को यहाँ पर जो है देखिए यहाँ पर admit card, date of exam, ये सब कुछ जो है दिया गया था। जब ये, जब ये चीज़ जो आपका आया था, ठीक है, जब ये आपका कह सकते हैं, अ, <coughs> स-, सबसे पहली बार आया था तो वहाँ पर आपका, अ, और भी जो चीज़ें हैं आपकी वहाँ पर ऐड की गई थी। जैसे अगर हम बात करते हैं भैया रिजल्ट कब आएगा, अगर हम बात करते हैं वहाँ पर और जो चीज़ें आपके एक्सपेक्टेड जो है सब कुछ वहाँ पर जो निकल के आया था वो सब भी मैं आपको यहाँ पर एक बार थोड़ा सा जो है समय दीजिए, उसके बाद जो वो भी मैं क्लियर करने का प्रयास करता हूँ, वो भी आपको जो है यहाँ पर ऑलरेडी बताया जा चुका है।
हाँ, तो एक्सपेक्टेड जो आया था वो देखिए आपका यहाँ पर जो है साफ साफ जो है छपा हुआ है। ध्यान से अगर देखेंगे तो आपको यहाँ पर जो चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। एक्सपेक्टेड यही था भैया कि आपका जो एडमिट कार्ड तो आपका आ गया था, जो रिजल्ट है आपका जून जुलाई 2023, तो ये मान के चलो कि जून में तो रिजल्ट नहीं आने वाला है। ये मान के चलिए आपका जो रिजल्ट है आपका जुलाई फर्स्ट वीक सेकंड वीक तक आपका जो है रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। जुलाई फर्स्ट वीक सेकंड वीक तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। काउंसलिंग भी आपका ये मान के चलिए जो आपका इसमें जुलाई 2023 दिया गया, काउंसलिंग थोड़ा सा लेट स्टार्ट होगा, ये मान के चलो 25 जुलाई से 20 जुलाई के बाद से आपकी जो है काउंसलिंग स्टार्ट होने वाली है। ये आपका एक एक्सपेक्टेड है, ठीक है। अब इसके अलावा चीज़ें क्या बचती हैं, आपको क्या-क्या चीज़ें करनी है, कैसे करनी है, आप जुड़े रहो। एड, यहाँ पर आपको मैं गवर्नमेंट वर्सेस प्राइवेट के ऊपर जो है एक एनालिसिस दूंगा। आपको मैं यहाँ पर ये बताऊंगा कि भैया कि किस तरीके से जो है आप लोग जो है अच्छा गवर्नमेंट सीट पा सकते हैं, काउंसलिंग कैसे करना है, काउंसलिंग में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, उन सबको अगर आपको जानना है भाई आप लोग तो हमारे टेलीग्राम चैनल से, आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल से हर जगह अगर आप जुड़े रहोगे तो ये सारी जो चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलती रहेंगी। और ये कट ऑफ का एक, एक कह सकते हैं रफ सा जो है मैंने एक एनालिसिस दिया है। ये रफ एनालिसिस आपका जो है संपूर्ण एनालिसिस में जो है कंप्लीट बदल सकता है अगर आप लोग जो थोड़ा सा जो है पोल सिस्टम में जो है पार्टिसिपेट करोगे तो। तो बस जुड़े रहो, जो चीज़ें हैं देखते रहो, आपको चीज़ें आपको आगे देखने को मिलती रहेंगी। आपकी और भी जो सवाल बनते हैं नीचे कमेंट करके जो है कमेंट बॉक्स में बताओ, वहाँ पर आपके सारे सवालों के जो है जवाब देने के प्रयास किए जाएंगे, ठीक। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद आप सभी का इस सेशन में जुड़ने के लिए।